चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मैं भारत को भारती अता की मान्निता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं और एक दो चोटे उधारन से बताता हूं टेकनॉलोजी कैसे आती है और हमको कितना तकलीफ दे जाती है आपको याद है, 15-20 साल पहले इस देश में एक टेकनोलजी आई, प्रेशर कुकर बनाने की टेकनोलजी ये हमने विदेशों से लाई, हमारे देश में तो प्रेशर कुकर हमने कभी बनाया नहीं कारण क्या है हमको जरूरत नहीं चीजें जो है न वो जरूरत के हिसाब से बनती है वो एक कहावत आपने सुनी है आवशक्ता आवशकार की जन्नी होती है जो जरूरते होती है आवशक्ता होती है तो आवशकार होता है हमको हमारे देश में कभी जरूरत नहीं लगी इसलिए हमने प्रेशर कुकर नहीं बनाया लेकिन विदेशों से हमने वो टेक्नॉलजी ले आई अब वो टेक्नॉलजी ले आई अब हम प्रेशर कुकर में खाना बनाते हैं अब pressure cooker में जो खाना बनाते हैं आपको मालूम है वो aluminium का है और दुनिया में aluminium सबसे खराब धातू है खाना बनाने के लिए और खाना खाने के लिए सारे वेग्यानिकों की शोद इस बात पर केंदरित है कि aluminium के पात्र में खाना बनाकर अगर आप खा रहे हैं तो आप धीमा जहर खा रहे हैं और ये जहर एक दिन जान लेवा होगा मैंने इस पर थोड़ा अभ्यास किया तो पता चला कि अल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर में बार बार खाना बना कर जो हम खाते हैं तो अल्यूमिनियम भारी तत्त है हैवी मेटल है वो शरीर में डिपॉजिट होता रहता है और शरीर का जो एक्सक्रीटा सिस्टम है जो जहर को बाहर निकालने वाला सारा तंत्र है वो अल्यूमिनियम को कभी भी निकाल नहीं पाता क्योंकि अल्यूमिनियम बहुत भारी है बहुत हैवी है तो वो जमा होता रहता है और जमा होते होते फिर दमा, अस्थमा, ट्यूबर कुलोसिस जैसी गंबीर विमारियों का कारण बनता है मैंने विद्यारती जीवन में एक छोटा सा सर्वे किया था कि भारत में जो गरीब लोग होते हैं उनको दमा और अस्थमा क्यों होता है कारण उसका ये पता चला कि ज्यादातर गरीब लोग ऐलुमीनियम के बरतनों में खाना बनाते हैं और खाते हैं ये उनके दमा और अस्थमा होने का टीवी होने का सबसे बड़ा कारण और आप जानते हैं कि आधुनिक चिकितसा विग्यान में ऐलुमीनियम का इस्तेमाल वर्जित है हायुरवेद में भी स्वामी जी कह रहे हैं कि दवा नहीं बना सकते ऐलोपैथी में भी ऐलुमीनियम का इस्तेमाल वर्जित है लेकिन उस ऐलुमीनियम का करोणों टन में विदेशों से हम import करके pressure cooker बनाके घर-घर में इस्तेमाल कर रहे हैं और खुद दमा tuberculosis, अस्थमा के शिकार हो रहे हैं हमें खुद नहीं मालूम है कि हमारे दमा का कारण pressure cooker है हमारे दमा का कारण हमारे cancer का कारण गंबीर बिमारियों का कारण वो aluminium है मैं आपको एक पुरानी जानकरी देना चाहता हूँ तब आप इसकी भयावयता को समझ पाएंगे जब अंग्रेजों की सरकार इस भारत में चलती थी और क्रांतिकारी अंग्रेजों की खिलाफ धरना प्रदर्शन करते थे और उनके सत्याग्रे होते थे और अंदोलन चलते थे तो अंग्रेज सरकार क्रांतिकारीों को जेल में बंद करती थी और अंग्रेज सरकार का ये उद्देश रहता था कि ये क्रांतिकारी जल्दी से मरें तो जेलों में जितने क्रांतिकारीों को बंद किया जाता था उन सबको एलुमिनियम के पात्र में ही भोजन दिया जाता था ताकि जल्दी मरे अंग्रेजों की सरकार ने बाकाइदा इसके लिए कानून बनाया था हमारे देश के अमर शहीद भगत सिंग को चंदर शेकर को आश्वाक उल्ला को तांतिया टोपे को अजीम उल्ला को अमजद खान को सारे के सारे करांतिकारियों को जेलों में अंग्रेजों ने जब बंद किया तो एलुमिनियम के पात्र में उनको चाई मिलती थी एलुमिनियम के पात्र में चावल, डाल, रोटी, सबजी सब दिया जाता था ताकि इनके शरीर में एलुमिनियम जाए और ये करांतिकारी मरें ताकि अंग्रेज सरकारों का रास्ता साफ हो इस आधार पर अंग्रेज ये कानून बना कर चलाया करते थे अंग्रेजों के जाने के 63 साल के बाद भी हमारे देश की जेलों में अभी भी कैदियों को ऐलुमिनियम के बरतनों में ही खाना मिलता है क्योंकि अंग्रेजों के समय का जेल का कानून अभी तक बदला नहीं गया है आप सोचिए कि कैदियों को जल्दी मार डालने के लिए अंग्रेज अलुमीनियम पात्र में भोजन दिया करते थे और कैदियों की मजबूरी होती थी क्रांदिवीरों की मजबूरी होती थी उसमें भोजन खाना लेकिन हमने तो हमारे घर में प्रैशर कुकर लाकर अपनी इकशा से अपने शौक से अपने मरने का इंतिजाम किया हुआ है ये है विदेशी टेक्नॉलेज़ अब बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बन जाता इसलिए हम उसका इस्तेमाल करते हैं ये खाना जल्दी बनना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है मैंने उसका अंदाजा निकाला कि प्रेशर कुकर में दाल बनाएं तो 20 मिनट में बनती है और मिट्टी की हाड़ी में बनाएं तो जादा से जादा 40 मिनट में बनेगी 20 मिनट का यह अंतर है इस से जादा ने और 10 मिनट का अंतर और पड़ेगा सब जी में लेकिन मिट्टी की हांडी की जो दाल आप खाएंगे उसका जो स्वाद होगा वो प्रेशर कोगर की दाल में जिंदगी में कभी नहीं मिल सकता मिट्टी की हांडी में पका हुआ दूद जो पिएंगे उसका जो स्वाद होगा वो किसी अलुमिनियम पात्र के दूद में नहीं मिलेगा मिट्टी की हांडी में जो दही बनाते है न दूद डालके उस दही का जो स्वाध होता है वो किसी भी दूसरे पात्र के दही का नहीं होता है तो स्वाध अच्छा है Quality में बहुत अच्छा है क्योंकि मिट्टी में Kelseyum है, Iron है Magnesium है, Magnes है शरीर को काम आने वाले 18 सूक्षम पोशक तत तो मिट्टी में ही है उसके पात्र का भोजन किसी भी प्रेशर को करके भोजन की तुलना में सौ गुना हजार गुना अच्छा है तो मेरा आपको सिर्फ एक ही निवेदन है कहने का वो ये कि हम इस घटा टोप में फस गए हैं विदेशों से तकनीकी आ रही है इंपोर्टेट टेकनोलोजी आ रही है उसमें कुछ खास दम नहीं है इसलिए आप इस माया मुह से बाहर निकलिए कोई टेकनोलोजी उनके यहां से आती नहीं है जो टेकनोलोजी बनाते हैं वो हम बनाते हैं विकास करना होता है देश का हम करते हैं और आगे बढ़ाना होता है तो हम बढ़ात है विधेशी कम्पनियां तो एक ही चीज लेके आती है जो रद्धी टेकनॉलोजी उनके याँ चल नहीं सकती उसको लाकर यहां फीक दें और जो बस्तू है उनके याँ इस्तेमाल नहीं होसकती उनको लाकर यहां कुल?